हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से welcome है। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.2। देखिए इसका पहला क्वेश्चन, इसमें क्या लिखा है, what do you mean by digit sum. तो किसी भी नंबर का डिजिट सम क्या होता है ये पूछा है इस क्वेश्चन में। तो देखिए एक नंबर लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने एक नंबर लिया 72। अब इसका पूछे कि डिजिट सम क्या है। डिजिट का सम मतलब जो भी इसके नंबर है उनको प्लस कर दो, यानी सेवन प्लस टू ये हो गया नाइन, तो 72 का डिजिट सम हो गया 9। या आप कोई और भी नंबर ले सकते हैं, जैसे मैंने लिया 3 4 5, ये नंबर लिया। अब इसका डिजिट सम क्या होगा, तो सबको प्लस कर देंगे, 3 प्लस 4 प्लस 5, तो 3 प्लस 4 हो गया 7 एंड 7 प्लस 5 हो गया 12, तो इसका डिजिट सम हो गया 12। तो यानी सारे नंबरों या सारे डिजिट का सम किसी भी नंबर का कहलाता है डिजिट सम। चलिए अब हम करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर 2। देखिए इसमें क्या लिखा, find the digit sum of the following number. तो ये जो नंबर्स हैं इसके डिजिट का सम फाइंड करना है। तो जैसे 15 है, 15 का हो जाएगा 1 प्लस 5, 1 प्लस 5 हो जाएगा 6। इसके बाद अगला है 38, तो हम करना है 3 प्लस 8, 3 प्लस 8 हो जाएगा 11। उसके बाद है 88, तो सिंपली 8 प्लस 8, 8 प्लस 8 हो गया 16। फिर है 99, यानी 9 प्लस 9 करेंगे, इसका आंसर आ जाएगा 18। फिर है 4 प्लस 1 प्लस 2, इनको सम करेंगे तो 5 6 7 हो गया। फिर उसके बाद 8 प्लस 6 प्लस 7, तो इनको हम प्लस करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 21। फिर 4 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2, इन सारे नंबर को हम प्लस करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 19। और 9 प्लस 8 प्लस 7 प्लस 5, तो ये सारे नंबर को लाइन से प्लस करना है, तो प्लस करने पे इसका आंसर आ जाएगा 29। अब इसके बाद नेक्स्ट नंबर का हम करते हैं, तो ये हो जाएगा 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 0 प्लस 1, ठीक है। तो इनको हम प्लस करेंगे तो 10 प्लस 3 हो गया 13। अब नेक्स्ट है ये नंबर 4 प्लस 8 प्लस 9 प्लस 5 प्लस 6 प्लस 7 प्लस 0 प्लस 1, ये सारे नंबर को हम ऐड करते हैं, तो ऐड करने पे इसका आंसर आ जाएगा 40। अब है next question, question number 3। देखिए इसमें क्या लिखा है, what should be added to the following number to make them divisible by 9। तो यहाँ पे कुछ नंबर है और हमको बताना है इस नंबर में हम क्या ऐड करें कि ये 9 से डिवाइड हो जाए। तो देखिए यहाँ पे हम नाइन्थ का डिविजिबिलिटी रूल इस्तेमाल करेंगे। डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9 क्या है कि किसी भी नंबर के, अ, डिजिट के सम करें, यानी सारे नंबर को जोड़ें और वो 9 के टेबल में आ जाए वो नंबर जो उनका सम है, तो वो 9 से डिवाइड हो जाएगा। तो जैसे पहला नंबर लेते हैं 241, तो पहले इसका डिजिट सम निकालेंगे हम, तो 2 plus four plus one करते हैं। तो देखिए इनको प्लस करने पे कितना आंसर आएगा, सेवन। तो सेवन नाइन के टेबल में नहीं आता है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस सेवन को बनाना है नाइन। अब सेवन को नाइन बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, हम प्लस टू कर सकते हैं। तो इस नंबर में प्लस टू करेंगे, यानी टू फोर्टी वन में प्लस टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू फोर्टी थ्री। अब इनके नंबर का हम सम करें तो कितना हो जाएगा, two plus four plus three. अब देखिए टू प्लस फोर हो गया सिक्स, सिक्स प्लस थ्री हो गया नाइन। अब ये नाइन से डिवाइड हो जाएगा। अब आप चाहें तो इसको अलग से डिवाइड करके भी चेक कर सकते हैं। चलो टू फोर्टी थ्री को नाइन से डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब ये होगा नाइन के टेबल में नाइन टू जा एटीन, ठीक है। अब इसको माइनस करेंगे तो ये कैरी ले लिया, then fourteen minus eight हो गया सिक्स, फिर ये थ्री आ गया। अब नाइन सेवन जा होता है सिक्सटी थ्री और रिमाइंडर आ गया ज़ीरो। तो देखिए ये टू फोर्टी थ्री जो था नाइन से कम्प्लीटली डिवाइड हो गया, रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है। तो इसमें फर्स्ट नंबर में हम जोड़ेंगे नंबर टू। अब देखिए नेक्स्ट नंबर है एट सिक्स वन, ठीक है। यदि इसके डिजिट का हम सम करें eight plus six plus one तो ये आता है फिफ्टीन, ठीक है। अब फिफ्टीन तो नाइन के टेबल में नहीं आता है, तो नाइन के टेबल में फिफ्टीन के बाद कौन सा नंबर आता है, एटीन, यानी इसमें हमें प्लस करना पड़ेगा थ्री। तो हम क्या करेंगे, एट सिक्सटी वन में प्लस थ्री करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, एट सिक्सटी फोर। अब इसके डिजिट का सम कितना होगा, ये हो जाएगा eight plus six plus four, ये हो गया एटीन, और एट नाइन टू जो एटीन होता है, इसलिए मतलब इसका ये जो एट सिक्सटी फोर है नाइन से डिवाइड हो जाएगा। अब इसको आप चेक कर सकते हैं अलग से डिवाइड करके, eight sixty four divided by nine, तो नाइन नाइन ज़ा हो गया एटी वन, इसको माइनस करेंगे तो हो गया फाइव, फिर फोर, फिर नाइन सिक्स ज़ा हो गया फिफ्टी फोर, तो रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, तो ये देखिए नाइन से डिवाइड हो गया। अब देखिए नेक्स्ट नंबर को हम चेक करेंगे, फोर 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 वन, तो इसको हम प्लस करते हैं तो four plus four plus four plus one, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस वन हो गया थर्टीन। अब थर्टीन जो है नाइन के टेबल में नहीं आता है, तो इसका मतलब है इसमें हम ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे, तो थर्टीन के बाद नेक्स्ट नाइन के टेबल में जो नंबर आता है वो आता है एटीन। तो इसको अगर एटीन बनाना है तो हम क्या ऐड करेंगे, हम ऐड करेंगे फाइव। तो इस नंबर में हम फाइव ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा फोर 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 सिक्स। अब देखिए इसके डिजिट को यदि प्लस करें, four plus four plus four plus six, तो अब ये बन गया है एटीन। अब चाहें तो आप इसको अलग से नाइन से डिवाइड करके देख सकते हैं, ये नाइन से डिवाइड हो जाएगा।
अब देखिए नेक्स्ट नंबर है eight three five zero nine. इसके डिजिट को अगर हम प्लस करें, eight plus three plus five plus zero plus nine, तो इसको प्लस करने से इसका आंसर आता है ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब ट्वेंटी फाइव तो नाइन के टेबल में आता नहीं है, तो ट्वेंटी फाइव के बाद कौन सा नंबर आता है नाइन के टेबल में, वो आता है ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो यानी इसमें हम प्लस टू करेंगे। अब इसमें हम करेंगे प्लस टू, तो देखिए ये बन जाएगा eight three five one one. ठीक है, अब इसके डिजिट को हम प्लस करते हैं तो eight plus three plus five plus one plus one. ठीक है, अब इसके सारे नंबर को हम प्लस करते हैं तो प्लस करने में कितना आंसर आ जाएगा, eight plus eight sixteen seventeen eighteen. अब इसका जो सम आ रहा है वो एटीन आ रहा है और एटीन नाइन के टेबल में आता है, तो इसका मतलब अब ये नाइन से डिवाइड हो जाएगा। चाहे तो आप अलग से डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें लिखा है what is usefulness of digit sum. तो बस यहाँ पे आपको ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, बताना क्या यूजफुलनेस है डिजिट सम की। तो देखिए इसके दो यूज़ हैं। एक तो हम ये चेक कर सकते हैं कोई भी नंबर जो है डिविजिबल होगा थ्री से, ठीक है, डिविजिबिलिटी बाय थ्री हम चेक कर सकते हैं डिजिट सम से। तो इसका रूल क्या है, डिजिट सम यदि थ्री के मल्टीपल में है तो वो नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। जैसे एक नंबर हम चेक करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल one five seven two. अब इनके डिजिट का यदि हम सम करें, ठीक है, वन प्लस फाइव हो गया सिक्स, सिक्स प्लस सेवन हो गया थर्टीन, थर्टीन प्लस टू हो गया फिफ्टीन। तो इनके डिजिट का सम आ रहा है फिफ्टीन, यानी ये नंबर जो है थ्री से डिवाइड हो जाएगा। यानी हम बिना डिवाइड किए थ्री से हम चेक करके बता सकते हैं कि ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो यही जो है डिजिट सम का बेनिफिट होता है। यहाँ एक तो थ्री का डिविजिबिलिटी हम चेक कर सकते हैं और दूसरा डिविजिबिलिटी बाय नाइन, नाइन का भी चेक कर सकते हैं। जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया, डिजिट के सम करो, अगर उनका सम नाइन का मल्टीपल में आ रहा है तो वो नाइन से डिवाइड हो जाएगा।